हेलो दोस्तों, welcome all. हाँ दोस्तों, MPNHM CHO 2021 का आपका सेकंड मेरिट लिस्ट आ गया है। दोस्तों इस वीडियो में हम देख लेते हैं क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स मांगे गए थे। फर्स्ट Document Varification जो हुआ था जून सेशन का, उसका पूरा लिस्ट देख लेंगे दोस्तों। साथ ही साथ कितने सेट्स बनाने हैं आपको, कितनी फ़ोटोकॉपीज़ ले जानी है, पूरी डिटेल में देख लेंगे। इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको चीज़ें सारी क्लियर हो जाएगी। मैं इसलिए आपको एडवांस में बता रहा हूँ ताकि आपको बार-बार वहाँ नहीं जाना पड़े, एक ही दिन में आपका काम हो जाए, एक ही दिन में जाके आपका Document Varification सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाए और आपको ज्वाइनिंग लेटर मिल जाए। दोस्तों ज्वाइनिंग लेटर आपको वहीं से मिलेगा, जैसे ही आप कंप्लीट होगा आपका Document Varification, आपका ज्वाइनिंग लेटर मिल जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आगे की सारी अपडेट्स आपको मिलती रहे। स्टार्ट करते हैं दोस्तों। दोस्तों आप देख सकते हैं स्क्रीन पे तीन सेट्स ऑफ डॉक्यूमेंट वहाँ पे आपसे बनवाए जाएंगे। First university set, second NHM set और थर्ड कॉलेज सेट। तो दोस्तों फर्स्ट जून सेशन का जो आपका CHH का ट्रेनिंग होना था वो MPMSU से होना था, बट अब जो होगा वो इग्नू से होगा। बस एक ही डिफरेंस है, क्योंकि दो अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन से दो अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन आपको अलग-अलग, अ, तरीके से, अ, CHH का ट्रेनिंग आपको होता है, दोनों अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन में डिवाइड कर दिया है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपका इग्नू से होगा। तो यूनिवर्सिटी सेट में क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स मांगे गए थे हम ये देख लेते हैं। पहला आपका फॉर्म, एक फॉर्म वहीं से दिया जाएगा दोस्तों, उसको फिल करना है और उस फॉर्म का फॉर्मेट आपको मैंने पीडीएफ आपका Telegram चैनल पे भी अपलोड कर दिया, आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट टेंथ का मार्कशीट, ट्वेल्थ का मार्कशीट, जीएनएम और BSc nursing, post BSc nursing या बीएएमएस का मार्कशीट्स, ठीक है, आपका semester wise and final semester का marksheet, GNM, BSc nursing, post BSc nursing and degree certificate. आपका डिग्री सर्टिफिकेट प्रोविजनल डिग्री आया तो प्रोविजनल लेके जाइए, फाइनल आ गया तो फाइनल डिग्री सर्टिफिकेट। फिर उसके बाद रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपका जो भी नर्सिंग काउंसिल से, यदि बीएएमएस है तो आयुर्वेदा से या नर्सिंग काउंसिल से रजिस्ट्रेशन है, registration certificate and migration certificate for other universities. यदि आपका MPMSU university से नहीं है तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, अभी इग्नू से है तो यदि आपका इग्नू से नहीं है डिग्री, बैचलर डिग्री या जीएनएम या बीएससी नर्सिंग, तो आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट लगेगा। ये एज पर दो, दोस्तों ये ऑथेंटिकली हमको शेयर किया है, जिन कैंडिडेट ने अटेंड किया था Document Varification उन्होंने शेयर किया है, ठीक है। सेकेंड है हमारा NHM set. NHM set क्या है दोस्तों, जो एनएचएम को जाएगा, मध्य प्रदेश एनएचएम, MPNHM को जाएगा, उसमें ओरिजिनल डिमांड ड्राफ्ट आपका पंद्रह, ओरिजिनल डिमांड ड्राफ्ट पंद्रह हज़ार का, जो कि मैंने बता दिया आपको वीडियो में कैसे बनवाना है, ठीक है।
नाम करेक्ट रखिएगा दोस्तों, ठीक है। और डिमांड ड्राफ्ट के पीछे आपका mobile number and roll number लिखने का मेंशन करना है कि डिमांड ड्राफ्ट यदि इधर उधर हो जाए तो उनको प्रॉपर अरेंज कर लिया जाए। तो डिमांड ड्राफ्ट के पीछे नाम और रोल नंबर लिखना है, ठीक। फिर ओरिजिनल बॉन्ड, आपका ओरिजिनल बॉन्ड कहाँ जाएगा, एनएचएम के पास जाएगा, ठीक। उसके बाद ओरिजिनल मेडिकल सर्टिफिकेट, आपको मेडिकल सर्टिफिकेट बनवाना है जो पंद्रह दिन से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। एमबीबीएस डॉक्टर से बनवाना है जिनका रजिस्ट्रेशन नंबर हो, जिनके पास सील हो, सिग्नेचर करवाना है उनका, और उनका एक रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए, ठीक है। एमबीबीएस डॉक्टर से बनवाना है, पंद्रह दिन से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। उसके बाद डीडी की फ़ोटोकॉपी, अब जो डीडी आप दे रहे हैं उस डीडी की फ़ोटोकॉपी ले करवा लीजिएगा, बॉन्ड की फ़ोटोकॉपी करवा लीजिएगा, टेंथ मार्कशीट की photocopy, twelfth marksheet, GNM BSc nursing या इसका आपका डिग्री का मार्कशीट सेमेस्टर वाइज, आपका डिग्री, ठीक है, उसका रजिस्टर, फिर आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट यदि नर्सिंग काउंसिल से है या फिर आपका आयुर्वेदा काउंसिल से है उसका फ़ोटोकॉपी। फिर आपका यदि आपने बीएमएस किया है तो internship completion certificate, caste certificate, domicile certificate, EWS certificate, यदि आपने ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से भरा है तो आर्थिक रूप से कमज़ोर कैटेगरी से भरा है तो आपको उसका आपका आय प्रमाण पत्र लगेगा। फिर उसके बाद आपका दोस्तों डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट, यदि आपने पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से भरा है, फिजिकली हैंडीकैप कैटेगरी से भरा है तो उसका सर्टिफिकेट, एंड सीएचएच का admit card and score card, जो आपने एग्ज़ाम दिया था उसका एडमिट कार्ड और उसका स्कोर कार्ड, ये दो चीज़ें आपको ले जाना है। ये सारी चीज़ें आ जाएगी आपकी एनएचएम के सेट में। थर्ड सेट बनेगा दोस्तों कॉलेज का सेट। तो कॉलेज का सेट जो बनेगा दोस्तों वो भी देख लेते हैं। थोड़ा सा ब्लर है क्योंकि कैंडिडेट ने हमको फ़ोटो लेके शेयर किया था कि सर ये डॉक्यूमेंट्स मांगे गए थे, तो हम देख लेते हैं। फिर कॉलेज सेट में दोस्तों आपका जो आ जाएगा डीडी की फ़ोटोकॉपी, बॉन्ड की फ़ोटोकॉपी, ठीक है। फिर उसके बाद आपका passport size photos, passport size photos दोस्तों आठ से दस ले जाइएगा सेफ साइड, ठीक है। उसके बाद टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, आपका जीएनएम या बीएससी नर्सिंग का सेमेस्टर वाइज मार्कशीट, फिर आपका डिग्री, उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, फिर आपका बीएएमएस का इंटर्नशिप कंप्लीशन सर्टिफिकेट, फिर आपका मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट, फिर caste certificate, domicile certificate, EWS certificate, ठीक है। उसके बाद आपका एडमिट कार्ड और आपका स्कोर कार्ड, ठीक। इतनी चीज़ें आपको लेके जाना है दोस्तों। ये सब प्रिंट आउट निकाल लीजिए, इतना फोटोकॉपीज हर चीज़ का चार से पाँच फोटोकॉपी करवा लीजिए। आपका स्कोर कार्ड की फिर फोटोकॉपी करवा लीजिए जो आपको रिजल्ट आया था उसका। फिर आपका एडमिट कार्ड जो आप एग्ज़ाम देने गए थे तो एडमिट कार्ड का भी फ़ोटोकॉपी करवा लीजिए। आपका बॉन्ड का, बॉन्ड बनने के बाद बॉन्ड का भी दो तीन फ़ोटोकॉपी, चार फ़ोटोकॉपी करवा लीजिएगा। डीडी का भी चार से पाँच फ़ोटोकॉपी करवा लीजिए, ठीक है। सारी चीज़ें, tenth marksheet, twelfth marksheet, migra migration की फ़ोटोकॉपीज़ करवा लीजिए। फिर उसके बाद आपके कास्ट सर्टिफिकेट का फ़ोटोकॉपीज़ करवा लीजिए, फिर आपके डोमिसाइल सर्टिफिकेट का फ़ोटोकॉपीज़ करवा लीजिए, डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट का फ़ोटोकॉपी करवा लीजिए, मेडिकल सर्टिफिकेट का फ़ोटोकॉपी करवा लीजिए, ताकि दोस्तों वहाँ ज़रूरी नहीं है आपको सब फ़ोटोकॉपी मशीन्स वगैरह मिल ही जाएगी।
एक बार में हम चाहते हैं फर्स्ट अटैम्प्ट में ही आपका Document Varification क्लियर हो जाए और आपको ज्वाइनिंग लेटर मिल जाए। ठीक है दोस्तों, तो ये एक बार ध्यान से एक बार देख लीजिएगा। एक दो डॉक्यूमेंट ऊपर नीचे हो सकते हैं क्योंकि अभी पहले M P M S U से हुआ था, अभी इग्नू से हो रहा है, तो थोड़ा सा रिक्वायरमेंट में चेंज हो सकती है, बट ये फर्स्ट Document Varification के टाइम पे सारे डॉक्यूमेंट्स मांगे गए थे। ठीक है, आप बाकी दोस्तों आप ध्यान से अपना Document Varification कंप्लीट कीजिए। ऑल द बेस्ट सभी कैंडिडेट्स को। एंड और कुछ आपको दिक्कत है तो आप कमेंट कर सकते हैं, Instagram पर मैसेज कर सकते हैं, मैं ज़रूर आपको रिप्लाई करूँगा। ऑल द बेस्ट दोस्तों।